Hey everyone, we hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेफ होंगे। गाइस, लास्ट लेक्चर में हमने आप लोगों से लिक्विडिटी रेशो के बारे में डिस्कस किया था और उसके अंदर दो रेशो डिस्कस की थी, पहली करंट रेशो और दूसरी लिक्विड रेशो। आई होप आप लोगों को वहां तक अच्छे से क्लियर हुआ होगा। तो चलिए गाइस, आगे हम फर्दर रेशो के बारे में आपसे डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो आप लोगों के साथ that is solvency ratio. Yes guys, solvency ratio के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो इसके अंदर मेनली चार रेशो आती है और एक और नई रेशो ऐड हुई है जिसके बारे में हम बाद में आपसे डिस्कस करेंगे क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चार रेशो कौन सी है जो पुरानी है, वो कौन कौन सी है? पहली है debt equity ratio, debt equity ratio, ठीक है गाइस। दूसरी है हमारे पास total asset to debt ratio, total asset assets to debt ratio, ठीक है गाइस, डेट रेशो। तीसरी है हमारे पास Proprietory ratio, Proprietory ratio, ठीक है। और उसके बाद last one is that is interest, interest coverage ratio, ठीक है गाइस। ये चार रेशो है और एक और नई रेशो ऐड हुई है जिसके बारे में we are going to discuss further, हम बाद में आपसे डिस्कस करेंगे तीनों न्यू रेशो के बारे में एक साथ, ठीक है गाइस। तो पहली बात सोल्वेंसी रेशो होता क्या है ये आपको समझ आना चाहिए। सोल्वेंसी रेशो है कि ये क्या रेशो हमें बताती है कि क्या हम लॉन्ग टर्म में सॉल्वेंट है या नहीं है। जो हमारी लिक्विडिटी रेशो थी वो current ratio, current asset, current liability के बारे में बात कर रही थी, वो हमारी करंट सॉल्वेंसी के बारे में बात कर रही थी, क्या हम करंट में अपने डेट को पे कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, शॉर्ट टर्म में डेट को पे कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। ये रेशो सॉल्वेंसी रेशो हमें जो बता रही है वो हमारे लॉन्ग टर्म डेट के बारे में बता रही है, क्या हम लॉन्ग टर्म में सॉल्वेंट है या नहीं है, क्या हम लॉन्ग टर्म में अपने डेट वालों को पे कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, और उससे एसोसिएटेड कॉस्ट लाइक उनसे रिलेटेड इंटरेस्ट एंड ऑल, ये सब हम दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे। तो इसके अंदर सबसे पहली रेशो आ रही है हमारे पास Debt equity ratio. देखिए सबसे पहली रेशो आ रही है हमारे पास debt equity ratio, debt equity ratio, ठीक है। ये क्या होती है? That is debt over equity, debt over equity बहुत ध्यान से समझना गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूं। डेट का मतलब यहां पर क्या है? Long term debt, long term debt, ठीक है गाइस, ये लॉन्ग टर्म डेट है। डिवाइड बाय इक्विटी का मतलब यहां पर है शेयर होल्डर फंड। सुना होगा आप लोगों ने, यस भैया आपने बताया था, बैलेंस शीट में हमने किया था। तो यहां पर सबसे पहले लॉन्ग टर्म डेट की बात करते हैं। Long term debt, long term debt में दो चीजें आती है। एक तो आता है long term borrowings, plus long term provision, ठीक है। आपने सुना होगा ये कहां पढ़ा था हमने, नॉन करंट लायबिलिटी में। चार चीजें, long term borrowing, deferred tax liability, other long term liability and long term provision. Deferred tax liability और अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटी आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है, तो दो ही चीजें रह जाती है, लॉन्ग टर्म बोरोइंग और लॉन्ग टर्म प्रोविजन। बेसिकली इसे हम नॉन करंट लायबिलिटी भी बोल सकते हैं, ठीक है गाइस। अब बात करते हैं शेयर होल्डर फंड। इसको कंप्यूट करने के दो मेथड है। एक तो हमारे पास कौन सा मेथड है, लायबिलिटी अप्रोच है, एक हमारे पास एसेट अप्रोच है, ठीक है गाइस। अब लायबिलिटी अप्रोच में शेयर होल्डर फंड आपको पता है तीन चीजें आती थी। शेयर, अ, शेयर होल्डर फंड में share capital, reserve and surplus, money received against share warrant. Money received against share warrant आपके सिलेबस में नहीं है, तो यहां पर आएगा शेयर कैपिटल, ठीक है, प्लस में reserve and, reserve and surplus, ठीक है गाइस। ये लायबिलिटी अप्रोच से है। अगर हम एसेट से निकालें, एसेट से निकालें तो आपको मैं इजी वे में बताता हूं। अगर हम जैसे हम बैलेंस शीट पहले बनाते थे, मैं इजी वे में करके दिखा रहा हूं ताकि आपको समझ आ जाए। हम बैलेंस शीट ऐसे बनाते थे, पहले टी फॉर्म में बनाते थे, याद होगा आपको, लेकिन अब नहीं बनती, अब तो वर्टिकल है। यहां पर हम नॉन करंट एसेट लिखते हैं, करंट एसेट लिखते हैं, यहां पर शेयर होल्डर फंड आएगा, सेकेंड पार्ट है ही नहीं, share application money pending allotment वो तो है ही नहीं। उसके बाद नॉन करंट लायबिलिटी और करंट लायबिलिटी, ये और दोनों के टोटल हमेशा इक्वल होते थे। अब हमें निकालना है शेयर होल्डर फंड, ठीक है। तो जब शेयर होल्डर फंड निकालोगे आप तो क्या होगा, एसेट अप्रोच से ये दोनों उधर जाकर किसकी हो जाएंगी, माइनस की। तो यहां पर हो जाएगा non current asset plus current asset minus, मैं नीचे लिख रहा हूं non current liability minus current liability, या इसको हम और क्या कह सकते हैं, non current asset, current asset minus current liability क्या होता है आपको पता है, प्लस में working capital minus non current liability. ये कौन सा अप्रोच हुआ, दैट इज एसेट अप्रोच। तो शेयर होल्डर फंड को हम लायबिलिटी और एसेट अप्रोच दोनों से निकाल सकते हैं। और गाइस तो यहां से हमारा देखिए, यहां से हमारा क्या आया, that is debt equity ratio. ये हमारी क्या आई, डेट ओवर इक्विटी, मतलब long term debt divide by share holder fund, ठीक है। और ये इसकी आइडियल रेशियो है टू रेशियो वन। अगेन ये भी प्योर रेशियो है, टू रेशियो वन। क्या बोला गया, इससे ज्यादा हुई, टू रेशियो वन से ज्यादा हुई तो ये खतरनाक पोजीशन है। किसके लिए, long term lenders point of view से। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए हमारी लॉन्ग टर्म डेट है टू लाख, ठीक है, और शेयर होल्डर फंड है वन लाख, तो क्या हो गया टू रेशियो वन। इसका मतलब जो बिजनेस के अंदर पैसा लगा हुआ है डेट वालों का ज्यादा लगा हुआ है, शेयर होल्डर मालिकों का कम लगा हुआ है, तो डूबेगा तो पैसा किसका डूबेगा, ज्यादा पैसा किसका डूबेगा, डेट वालों का। तो ये एक रिस्की पोजीशन। अगर ये ज्यादा होती गई, मान लीजिए थ्री लाख डेट है और एक लाख किससे मिला हुआ है, ओनर से, तो थ्री रेशो वन, तो ज्यादा और ज्यादा किसका लग गया, डेट वालों का। तो ये डेट वालों के लिए रिस्की पोजीशन है। जितनी ये रेशो ज्यादा होती जाएगी, टू रेशो वन आइडियल रेशो है, अगर इससे भी ज्यादा हुई तो वो डेट वालों के लिए खराब पोजीशन है। जितनी ये कम होती जाएगी, मान लीजिए ये रेशो है कितनी, फिफ्टी थाउजेंड देखिए लॉन्ग टर्म डेट है फिफ्टी थाउजेंड और शेयर होल्डर का पैसा लगा हुआ है कितना, वन लाख, तो पॉइंट फाइव रेशियो वन। इसका मतलब जो शेयर होल्डर का पैसा ज्यादा लगा हुआ है, डेट वालों का कम लगा हुआ है, तो डेट वालों को सेफ्टी मार्जिन है, डेट वालों का पैसा डूबेगा नहीं, मतलब उनके डूबने के चांसेस कम रहेंगे। ठीक है गाइस, इसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास अगली रेशियो है, दैट इज कौन सी है, total asset to debt ratio. ठीक है गाइस, ये क्या कहती है, बहुत आसान है, that is total asset divide by debt. अभी पढ़ा है टोटल एसेट आप जानते ही हो क्या होता है, that is non current asset plus current asset, दोनों को मिला देंगे। और डेट का मतलब अभी मैंने आपको बताया, that is long term debt, और लॉन्ग टर्म डेट को हमने क्या बोला, that is long term borrowings plus long term provision, ये मैंने आपको बताया। ठीक है, तो अब नॉन करंट एसेट और करंट एसेट आपको मैं ऑलरेडी बैलेंस शीट के चैप्टर में बता चुका हूं, आपको बहुत अच्छे से आता ही है। अब देखो यहां पर non current asset plus current asset divide by long term debt. मान लीजिए हमारी टोटल एसेट है टेन लाख, मैं एक एग्जांपल लेता हूं, ठीक है, और लॉन्ग टर्म डेट है हमारे कितने, लेट्स सपोज फाइव लाख, तो ये कितनी हो गई, that is two ratio one. इसका मतलब कहने का क्या हुआ कि जो टोटल एसेट है उसमें जो लॉन्ग टर्म डेट का पैसा लगा हुआ है वो आधा लगा हुआ है। ठीक है, इसका मतलब जितनी ये रेशियो क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। लेट्स सपोज कम कैसे होती जाएगी, मान लीजिए ten lakh divide by eight lakh, ठीक है, ये आ जाएगा कितना, one point two five ratio one आएगा आई थिंक। ठीक है, अब देखो टेन लाख टोटल एसेट है और लगा हुआ है डेट वालों को कितना, एट लाख, तो ज्यादा पैसा मतलब टेन में एट लाख तो बाहर वालों का जिनसे हमने बोरोइंग की है उनका लगा हुआ है। तो अगर मान लीजिए कंपनी कल नुकसान में चली जाए तो मरेगा ज्यादा पैसा किसका, डेट वालों का। तो अगेन गाइस जितनी ये रेशियो क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, उतना लॉन्ग टर्म डेट वालों के लिए रिस्की पोजीशन होगा। ये रेशियो जितनी ज्यादा होगी उतना ज्यादा फायदा होगा किसके लिए, डेट वालों का। मान लीजिए मैं एक और लेता हूं, मान लीजिए टोटल एसेट है हमारी टेन लाख की और डेट वालों का पैसा है टू लाख, कितना हो गया फाइव रेशियो वन। अब दस लाख में केवल जो पैसा लगा हुआ है डेट वालों का वो टू लाख है, तो इसका मतलब डेट वालों के लिए कैसी पोजीशन होगी, ये एक सेफ पोजीशन होगी क्योंकि उनका पैसा केवल टू लाख लगा हुआ है। ऑलराइट गाइस, तो ये हुई आपकी second ratio, that is total asset to debt ratio. ठीक है गाइस, इसके बाद थर्ड रेशियो हम बात कर रहे हैं। थर्ड रेशियो कौन सी है, that is proprietary ratio. Yes guys, proprietary ratio. अच्छा चलो एक चीज बताइए, प्रोप्राइटरी से आपको यहां पर क्या मतलब समझ आ रहा है, ओनर। तो यहां पर सीधी सी बात है, यहां पर क्या होगा, ओनर मतलब शेयर होल्डर फंड। ठीक है guys, divide by total asset.
ठीक है गाइस, शेयर होल्डर फंड मैंने बताया आपको, शेयर होल्डर फंड में क्या आता है, शेयर कैपिटल और reserve and surplus. Total asset भी अभी बताया, non current asset plus current asset. अब इसका रेलेवेंस सुनिए, शेयर होल्डर फंड और टोटल एसेट। मान लीजिए शेयर होल्डर फंड आपका है कितना, 20 लाख, ठीक है, 20 लाख मतलब ओनर का पैसा है 20 लाख। टोटल एसेट है आपकी मान लीजिए लेट्स सपोज 25 लाख, ठीक है, टोटल एसेट आपकी 25 लाख। तो ये रेशो देखिए, ये दो तरीके से निकाल सकते हैं, एक तो प्योर रेशो भी हो सकती है, तो प्योर रेशो क्या हुई, पॉइंट एट रेशो वन, और इसको हम परसेंटेज में भी, तो ये कितना हो गया, दैट इज 80%। मतलब टोटल एसेट में 80% जो लगा हुआ है वो किसका लगा हुआ है, शेयर होल्डर्स का लगा हुआ है, मालिक का लगा हुआ है। इसका मतलब बाकी पैसा किसका लगा हुआ है, डेट वालों का लगा हुआ है। ये अगेन अब बताओ डेट वालों के लिए अच्छा होगा या बुरा होगा? भैया ये तो बहुत अच्छा है, क्योंकि उनका पैसा कम लगा हुआ है, उनके मरने के पैसे मरने के चांसेस कम हो जाएंगे, बिल्कुल सही। तो ये रेशो जितनी ज्यादा होगी अगेन उतनी ज्यादा सेफ्टी डेट वालों को रहेगी, जितनी ये रेशो कम होती जाएगी। एग्जाम्पल देखिए, मान लीजिए ये पैसा है, टोटल पैसा है twenty lakh, twenty sorry total asset है 25 लाख की, और पैसा लगा हुआ है किसका, शेयर होल्डर फंड मालिकों का कितना, 10 लाख, तो पॉइंट फोर रेशो वन, ठीक है। इसका मतलब, या इसको हम दूसरे तरीके से बात करें दैट इज 40%, मतलब टोटल एसेट में 40% ओनर का पैसा है, तो इसका मतलब बाकी पैसा डेट वालों का होगा। तो इसका मतलब जितनी ये रेशो क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, उतनी ही खराब पोजीशन डेट वालों के लिए होगी। तो गाइस ये तीनों रेशो जो हमने पढ़ी, ये बात आपको ध्यान रखनी है, हम डेट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं कि उनके लिए पोजीशन रिस्की है या उनके लिए सेफर है। आई होप ये तीनों रेशो आपको बहुत अच्छे से समझ आई होंगी। अब मैं तीनों का एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे डिस्कस कर रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए हमने ड्राफ्ट किया है। देखिए क्या बोला गया है, फ्रॉम द फॉलोइंग कंप्यूट करना है debt to equity ratio, total asset to debt ratio and proprietary. तीनों रेशो हमें बोली गई है, आपको कैलकुलेट करनी है। Long term borrowing, long term provision. देखिए लॉन्ग टर्म बोरोइंग और लॉन्ग टर्म प्रोविजन से आपका क्या आ जाएगा, मैंने बताया है that is long term debt या डेट आ जाएगा। ठीक है गाइस, ये आ गया। करंट लाइबिलिटी आपको दी है, नॉन करंट एसेट और करंट एसेट। ठीक है गाइस, सबसे पहली बात देखो debt equity ratio, debt equity ratio, इसके लिए आपको चाहिए डेट ओवर इक्विटी। ठीक है, डेट ओवर इक्विटी, डेट का मतलब तो आपको पता ही है, ये तो हमारा निकल गया, कितना निकल गया गाइस, दैट इज 1 लाख और फिफ्टी, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। ठीक है गाइस, और इक्विटी, इक्विटी का मतलब होता है शेयर होल्डर फंड। अब यहां पर रिजर्व एंड सरप्लस और कैपिटल यहां नहीं दिया हुआ है, तो हमें एसेट अप्रोच फॉलो करनी पड़ेगी। तो हम कैसे निकालेंगे, that is share holder fund, यहां पर कैलकुलेट किया जाएगा, आपको पता है कैसे निकालते हैं, that is non current asset plus current asset minus non current liability और माइनस करंट लाइबिलिटी। देखो यहां पर हमारे पास नॉन करंट एसेट है 180, 180 और 45, 1 लाख एटी प्लस 45 minus non current liability, ये है हमारे पास कितना वन लाख फिफ्टी, और माइनस हो जाएगा करंट लाइबिलिटी कितनी है हमारे पास, दैट इज 25। तो ये आ गया कितना 180 और 45, 225 माइनस 175, दैट वुड बी 50,000। ठीक है गाइज, ये हमारे पास शेयर होल्डर फंड आ गया। तो 50,000 से हम डिवाइड करेंगे तो हमारी Debt equity ratio आ गई थ्री रेशो वन। पहली रेशो हमारी निकल गई दैट इज थ्री रेशो वन। अब हमारे पास क्या चाहिए, total asset to debt ratio. Second देखिए गाइस, हम निकाल रहे हैं total asset to debt ratio. ठीक है, ये क्या होती है, total asset divide by debt. Debt हम यहां निकाल चुके हैं वन लाख फिफ्टी, और टोटल एसेट देखो यहां पर बहुत इजीली दी हुई है आपको total asset, that is non current asset और करंट एसेट। तो ये आ गया two twenty five, two lakh twenty five thousand total asset हो गई, डिवाइड बाय डेट है आपके कितने हैं, दैट इज 1,50,000। ठीक है गाइस, तो यहां से आप कैलकुलेट कर लोगे इजी, तो ये आ जाएगा 1.5 रेशो 1, ये भी हमारी क्या आ गई, रेशो आ गई। इसके बाद थर्ड आ रहा है हमारे पास last one, that is proprietary ratio. Proprietary ratio आपको पता है क्या होता है, share holder fund divide by total asset. Share holder fund आपने निकाल ही रखा है, अभी निकाला है, दैट इज 50,000 डिवाइड बाय टोटल एसेट है आपकी 2,25,000। और मैंने आपको बताया था इसको आप दोनों तरीकों से निकाल सकते हो, प्योर रेशो भी निकाल सकते हो और आप इसको परसेंटेज की फॉर्म में भी निकाल सकते हो। ऑलराइट गाइस, तो आप इसको कैलकुलेट कर लेना और इससे आपकी परसेंटेज निकाल लेना, इजीली आपकी निकल जाएगी। ठीक है गाइस, आई होप ये वाला लेक्चर आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा, अच्छे से समझ आया होगा। बाकी के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से डिस्कस करेंगे। Thank you so much for watching this video.